नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam class. देखिए, साइंस आपके एग्जाम का बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट होता है, इसलिए जीव विज्ञान स्पेशल में आज हम आपको जीवाणु और वायरस नामक चैप्टर से 30 महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न कराए जा रहे हैं, जो कि आपके रेलवे और एसएससी में बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। ये सारे के सारे प्रश्न आपके आने वाले PCS, railway, SSC, TET, NDA, CDS सभी एग्जाम के लिए very very most important question है, इसलिए सभी प्रश्नों को आप लोग तैयार अवश्य कर लीजिए। आज का देखिए हमारा पहला प्रश्न है, हमारे दांतों पर पनपते जीवाणु कौन सा पदार्थ उत्पन्न करके दांतों में धब्बे बनाते हैं? चार ऑप्शन आपके पास हैं, तीन से चार सेकंड के समय। सबसे पहले एक बार आप लोग प्रयास कीजिए। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके जीवाणु और वायरस नामक चैप्टर से हैं, जो कि आपके किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन हैं और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। इसका सही उत्तर होगा डेक्ट्रॉन्स। जो जीवाणु होते हैं वो डेक्ट्रॉन्स नामक पदार्थ का उत्पन्न करते हैं, जिनसे दांतों में धब्बे पड़ जाते हैं। ये धब्बे काफी हानिकारक होते हैं, जिनसे दांतों का क्षय होना भी स्टार्ट हो जाता है। इसलिए कहा जाता है कि सोने के पहले मंजन या ब्रश करके आपको अवश्य सोना चाहिए। सुबह तो आपको करना ही करना है, लेकिन रात में सोने से पहले अवश्य ब्रश या आप लोग मंजन किया करें, क्योंकि रात में जीवाणुओं की उत्पन्न होने की क्षमता जो होती है अत्यधिक हो जाती है, क्योंकि रात में आपका मुख जो होता है वो स्थिर अवस्था में होता है। इसलिए सही ऑप्शन होगा डेक्ट्रॉन्स। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हो तो नीचे आपको लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। देखिए दूसरा प्रश्न है, जीवाणुओं की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? चार ऑप्शन आपके पास हैं। पहला है सेलुलोज एवं काइटिन, वसा एवं सेलुलोज, प्रोटीन एवं सेलुलोज, या फिर वसा और प्रोटीन। ये रेलवे में पूछा गया क्वेश्चन है, आप लोग बता सकते हैं। सही ऑप्शन होगा सेलुलोज एवं काइटिन। जीवाणु कोशिका भित्ति जो होती है वो कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है, और कार्बोहाइड्रेट के पॉलीसेकेराइड जो होते हैं वो सेलुलोज एवं काइटिन होते हैं। इसलिए सही ऑप्शन कौन सा होगा? पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। तीसरा नंबर प्रश्न है, मनुष्य की आंत में कौन सा जीवाणु पाया जाता है? विब्रियो कॉलरी, बेसिलस, इस्चीरिया कोलाई या फिर जेंथोमोनस। बताइए मनुष्य की आंत में कौन सा जीवाणु पाया जाता है? सही ऑप्शन होगा एस्चेरिचिया कोलाई। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। भोजन को पचाने के लिए जीवाणु जो होता है आपकी आंतों में होता है, क्या नाम है? एस्चेरिचिया कोलाई। तीसरा वाला ऑप्शन जो है सही ऑप्शन है। देखिए चौथा प्रश्न है, किसी माध्यम में सभी सूक्ष्म जीवों को नष्ट करना क्या कहलाता है? चारों ऑप्शनों को ध्यान से पढ़िए। यहां पर आपसे पूछा गया सभी सूक्ष्म जीवों को नष्ट करना। कुछ लोग पाश्चराइजेशन को सही करने का प्रयास करते हैं, जबकि सही ऑप्शन है स्टेरिलाइजेशन। स्टेरिलाइजेशन में हम लोग सभी सूक्ष्म जीवों को नष्ट करते हैं, जबकि पाश्चराइजेशन में क्या करते हैं, जो भी दूध को खट्टा करने वाले सूक्ष्म जीव होते हैं और मनुष्य के लिए हानिकारक सूक्ष्म जीव होते हैं उन्हें ही नष्ट करने का काम करते हैं। सारे के सारे सूक्ष्म जीव नहीं नष्ट होते हैं पाश्चराइजेशन में, जो कि आपके दूध में क्रिया की जाती है। और यहाँ पर आपसे पूछा गया सभी सूक्ष्म जीवों को नष्ट करना है, इसलिए सही ऑप्शन क्या होगा? दूसरा वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। पांचवें नंबर प्रश्न है, दूध खट्टा होना किसके कारण से होता है?
आप दूध को उबालते होंगे, उबाला किस लिए जाता है? कि दूध फट ना जाए या फिर खट्टा ना हो जाए। तो Bacteria एक पाया जाता है, सही ऑप्शन होगा जीवाणु। Bacteria का नाम है एसिडाई लैक्टेसाई, जीवाणु दूध में पाए जाते हैं। ये जीवाणु क्या करते हैं, दूध में पाई जाने वाली जो लैक्टिक शर्करा होती है उसका किण्वन करके लैक्टिक अम्ल में परिवर्तित कर देते हैं। और लैक्टिक अम्ल क्या होता है, खट्टा होता है, इसलिए आपका दूध भी होता है खट्टा। तो कौन करता है ये, जीवाणु करते हैं। सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला। देखिए छठवां नंबर क्वेश्चन है, वे सूक्ष्म जीव जो सड़े गले पदार्थों को सरल पदार्थों में चेंज कर देते हैं वे क्या कहलाते हैं? बताइए। जीवाणु, फफूंदी, विषाणु और अपघटक, ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। प्रश्न को ठीक से समझने का प्रयास कीजिए। आपसे पूछा गया वे सूक्ष्म जीव जो सड़े गले पदार्थों का सेवन करते हैं, जैसे जो पेड़ पौधे होते हैं सड़ गल जाते हैं, जीव जंतु मर जाते हैं, फिर बाद में सड़ जाते हैं, तो उनको खाने का काम जो होता है वो अपघटक का होता है। अपघटक को हम लोग मृतोपजीवी भी कहते हैं। तो ठीक है, इसमें आपके जीवाणु और फफूंदी भी आते हैं, इसलिए किसी एक ऑप्शन को आप नहीं सही कर सकते थे, इसलिए सही ऑप्शन क्या होगा, अपघटक जो होगा ये सही ऑप्शन होगा। ये पर्यावरण को स्वच्छ रखने का भी काम करते हैं, इसलिए सूक्ष्म जीव जो होते हैं वो आपके लिए अच्छे भी होते हैं या फिर पर्यावरण के लिए अच्छे भी होते हैं। देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन है, पोषकों का वायुमंडल में जिन कुछ सूक्ष्म जीवों की सहायता से पुनः चक्रण होता है उन्हें क्या कहते हैं? उत्पादक, अपघटक, उपभोक्ता या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए जो जीव उत्पन्न होता है उसकी मृत्यु भी होती है और मृत्यु होने के बाद वो फिर से उत्पन्न होता है कोई नया जीव, तो उसका पुनः चक्रण करने का काम किसका होता है? तो अपघटक ही लास्ट में करते हैं। अपघटक क्या करते हैं? मृतोपजीवी होते हैं, जो मरने वाले जो जीव जंतु होते हैं, सड़े गले होते हैं, उनको खाने का काम करते हैं और फिर से नए जीव उत्पन्न करने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं। तो सही ऑप्शन होगा अपघटक, जिन्हें आपके ऑप्शन में मृतोपजीवी या फिर मृतजीवी भी लिख के आ सकता है। आठवां नंबर क्वेश्चन है, विषाणु क्या कहे जाते हैं? विषाणु मतलब कि वायरस जो होते हैं एक कोशिकीय होते हैं, आकोशिकीय होते हैं या फिर बहुकोशिकीय या फिर इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन होगा वायरस जो होते हैं वो अकोशिकीय होते हैं। याद रखिएगा वायरस जो होते हैं अकोशिकीय होते हैं। नौवां नंबर क्वेश्चन है, जीव और निर्जीव के बीच की एक कड़ी कौन सी है? अमीबा, वायरस, Bacteria या फिर पैरामीशियम। ये एसएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हैं सारे के सारे क्वेश्चन आपके किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही ऑप्शन होगा वायरस। वायरस जो होता है वो निर्जीव भी होता है, सजीव भी होता है। सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी जो होती है वो वायरस होती है। अगर वायरस को आप लाखों वर्ष तक एक क्रिस्टल के रूप में बना करके एक बोतल के अंदर भर करके रख देंगे तो वो जीवित रहेगा और उस समय वो निर्जीव अवस्था में होता है। जब वो क्रिस्टल बना करके उसे आप किसी बोतल के अंदर रख देंगे तो वो एक निर्जीव का काम करता है। लेकिन जैसे ही उसे पोषण कहीं से प्रदान होगा, किसी शरीर के अंदर वो इंटर कर जाएगा तो वो क्या करेगा, फिर से जीवित हो उठेगा। इसलिए सजीव भी हो जाता है और निर्जीव भी हो जाता है। ये इस बीच की कड़ी होती है वायरस।
दसवां नंबर क्वेश्चन है, विषाणुओं का अनुवांशिक पदार्थ क्या होता है? वायरस का अनुवांशिक पदार्थ क्या होता है? डीएनए या आरएनए, डीएनए और आरएनए, क्रोमोसोम या फिर प्रोटीन। सही ऑप्शन होगा डीएनए या आरएनए। ठीक है, प्रश्न को ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा। यहां पर या लगा है, यहां पर और लगा है। या तो उसके विषाणु में डीएनए होगा या तो आरएनए होगा, दोनों एक साथ नहीं होंगे। पादप विषाणु जो होते हैं, पादप के जो विषाणु लगते हैं, जैसे कि पेड़ पौधों में जो विषाणु लगते हैं, उनमें खास करके आरएनए होता है। और जो एनिमल वायरस होते हैं, जो जंतु वायरस होते हैं, उनमें डीएनए भी हो सकता है और आरएनए भी हो सकता है। इसलिए एक ही आपका अनुवांशिक पदार्थ होगा, या तो एक समय पर डीएनए होगा या तो एक समय पर आरएनए होगा, दोनों एक साथ नहीं हो सकते हैं। प्रश्न को अच्छा प्रश्न है, इसे थोड़ा सा ध्यान समझने का प्रयास कीजिएगा। देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, जीवाश्म कैसे बनते हैं? चारों ऑप्शनों को ध्यान से पढ़िए। एसएससी में आपका पूछा गया क्वेश्चन है, आप लोग बता सकते हैं इसको। तीन से चार सेकंड का समय है, पढ़ने का प्रयास कीजिए। सही ऑप्शन है इसका पहला वाला ऑप्शन। पहले ऑप्शन में लिखा गया जंतु वातावरण की परिस्थितियों द्वारा नष्ट हो जाएं और मिट्टी में दब जाएं, उन्हें क्या कहते हैं हम लोग? जीवाश्म कहते हैं। आप लोग सभी लोग जानते हैं जीवाश्म क्या होता है। पहला वाला ऑप्शन इसका सही ऑप्शन है। इसके बाद बारह नंबर क्वेश्चन है, हेटेरोसिस्ट नामक रचनाएं जो होती हैं वो किसमें पाई जाती हैं? बताइए। जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं वो रचनाएं किसमें पाई जाती हैं? तो साइनोबैक्टीरिया में पाई जाती हैं। और साइनोबैक्टीरिया क्या होता है? नील हरित शैवाल होता है। तो सही ऑप्शन क्या होगा? दूसरा वाला ऑप्शन होगा, जो नाइट्रोजन को स्थिरीकरण करती हैं उन्हें हम लोग हेटेरोसिस्ट कहते हैं, और ये साइनोबैक्टीरिया में होती हैं, मतलब कि नील हरित शैवाल में होती हैं। इसलिए ऑप्शन जो सही होगा वो दूसरा ऑप्शन सही होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, लैटिन में वायरस का अर्थ क्या होता है? मधुर, लघु, तरल या फिर विष। एसएससी सीजीएल के टीयर वन में पूछा गया क्वेश्चन है, और फिर से एक बार ये पूछा गया था, 2013 में पूछा गया और 2014 में पूछा गया। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लैटिन में वायरस का जो अर्थ होता है वो विष होता है। विष मतलब होता है जिसके आने से या जिसको खाने से आप पूरी तरह से मृत्यु की ओर चले जाते हैं या फिर आपके लिए घातक होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? वायरस कहते हैं। देखिए चौदह नंबर प्रश्न है, जीवाणु कोशिका में सूत्र कणिका की संख्या कितनी होती है? ये प्रश्न आपका एसएससी सीएचएसएल में पूछा गया प्रश्न है। ऑप्शन आपके एक, दो, अनेक, शून्य। आपको बताना है सूत्र कणिका की संख्या जीवाणु कोशिका में कितनी होती है। सूत्र कणिका को हिंदी में एक और शब्द यूज करते हैं इसके लिए, अंतःद्रव्य जालिका।
देखिए, अगर आप जीवाणु कोशिका को देखेंगे तो वो हरित लवक रहित होती है, मतलब कि क्लोरोफिल से रहित होती है, और अंतःद्रव्य जालिका जो होती है उससे भी रहित होती है। इसलिए सूत्र कणिका की संख्या जो होगी वो शून्य सही ऑप्शन होगा। चौथा ऑप्शन जो सही ऑप्शन है, आप जीव विज्ञान से काफी अच्छे क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं, इसलिए सभी प्रश्नों को आपको तैयार करते हुए चलना है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, ज्ञात सबसे छोटा प्रोकैरियोटिक जीव कौन सा है? बताइए, सबसे छोटा प्रोकैरियोटिक जीव कौन सा है? सही ऑप्शन होगा माइक्रोप्लाज्मा। देखिए, दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, एक प्रोकैरियोटिक कोशिका, एक आपकी यूकैरियोटिक कोशिका। प्रोकैरियोटिक कोशिका जो होती है वो प्राथमिक कोशिका होती है। प्राथमिक सेल्स जो होती हैं, कोशिकाएं जो होती हैं, ये एक अपरिपक्व कोशिकाएं होती हैं, और यूकैरियोटिक कोशिकाएं जो होती हैं परिपक्व कोशिकाएं होती हैं। तो आपसे पूछा सबसे छोटा प्रोकैरियोटिक जीव कौन सा है, तो सही ऑप्शन होगा माइक्रोप्लाज्मा। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। सोलह नंबर प्रश्न है, सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ है वो क्या कहलाता है? ये देखिए आपका बिहार लोक सेवा आयोग में पूछा गया प्रश्न है, और जो प्रश्न का उत्तर ऊपर वाले का था वही नीचे वाले का है। सही ऑप्शन क्या होगा? माइक्रोप्लाज्मा। सबसे छोटा जीव है जो खाना बना सकता है, मतलब स्वयं विकास कर सकता है और प्रजनन करने में समर्थ भी है, मतलब अपनी जाति को आगे बढ़ाने में समर्थ भी है। वो कौन सा है? माइक्रोप्लाज्मा है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होते हैं? बताइए, माइटोकॉन्ड्रिया रहित कौन सा है? तो सही ऑप्शन होगा नील हरित शैवाल या फिर हरित शैवाल जो होते हैं वो क्या होते हैं? माइक्रोकॉन्डिका से रहित होते हैं। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केवल जो हरित शैवाल होते हैं ना, वही माइक्रोकॉन्डिका उनमें अनुपस्थित होता है। लाल शैवाल भूरे शैवाल में नहीं होता, विषाणुओं में भी होता है, लेकिन माइक्रोकॉन्डिका अनुपस्थित किसमें होता है? हरित शैवालों में होता है अनुपस्थित, मतलब कि होता ही नहीं है। देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, कथन ए दिया गया और कथन आर, दो कथन दिए गए हैं। दोनों कथनों को आपका ध्यान से पढ़ना है, बाद में आपको बताना है इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है या फिर कौन सा कथन दूसरे कथन की व्याख्या कर रहा है। पहला कथन है, कुछ जीवाणु अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं, मतलब स्वयं बनाते हैं। दूसरा कथन है, इन जीवाणुओं में हरा पदार्थ जो कि हरित लवक कहलाता है वो पाया जाता है। तो आपको ये बताना है कि इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही कथन आपको लग रहा है। चलिए मैं आपको पूरा छोटा करके दिखा देता हूं ताकि आपको चारों ऑप्शन ढंग से दिख सके।
सही ऑप्शन क्या होगा इसका? तीसरा वाला ऑप्शन जो है वह सही ऑप्शन है। ए सही है लेकिन आर गलत है। जीवाणु अपना भोजन स्वयं संश्लेषित कर सकते हैं, ये सही बात है। कुछ जीवाणु जो होते हैं अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया था कि जीवाणु की जो कोशिका होती है वो हरित लवक रहित होती है, उसमें हरित लवक नहीं पाया जाता है, इसलिए आर वाला जो ऑप्शन हो गया वो गलत ऑप्शन हो गया। ए वाला ऑप्शन जो है वही सही ऑप्शन है। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा। सूक्ष्म जीवों Bacteria के बारे में कौन सा कथन सत्य है? ये आपका रेलवे में पूछा गया क्वेश्चन है, चारों को ध्यान से पढ़िए। इसमें लिखा गया है ये जीवित एवं मृत की सीमा रेखा पर होते हैं, जीवाणु की बात कर रहा है आपसे। दूसरे में लिखा गया जी ये वनस्पति और जानवर की सीमा रेखा पर होते हैं। तीसरे में ये लिखा गया है ये फूल देने वाले या फिर फूल ना देने वाले वनस्पति की सीमा रेखा पर होते हैं, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। सही ऑप्शन होगा उपयुक्त में से कोई नहीं। जीवाणु जो होते हैं ये किसी की सीमा रेखा पे नहीं होते। मैंने आपको बताया था वायरस जो होते हैं वो सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी होते हैं, लेकिन ऐसा कोई सिस्टम आपका जीवाणु में नहीं होता है, इसलिए इनमें से कोई नहीं सबसे सही ऑप्शन होगा। देखिए 20 नंबर क्वेश्चन है, सूक्ष्म जीवाणु या फिर Bacteria को किस प्रकार से देखा जा सकता है? खुली आंख द्वारा, कंपाउंड माइक्रोस्कोप द्वारा, हैंड लेंस द्वारा या फिर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप द्वारा। सही ऑप्शन होगा इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप द्वारा हम लोग सूक्ष्म Bacteria को देख सकते हैं। खुली आंखों से तो देख ही नहीं सकते Bacteria को। और इसके बाद वायरस की बात करेंगे, वायरस Bacteria से और भी छोटा होता है, तो वायरस को तो हम देख भी नहीं सकते, Bacteria तो हम लोग कुछ देख भी लेते हैं, लेकिन आपसे सूक्ष्म Bacteria की बात किया है जो कि आपके इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ही दिखाई पड़ेंगे। इनका आकार जो होता है दो से लेकर के दस माइक्रॉन तक होता है, जो कि आपको माइक्रोस्कोप से ही दिखेगा, वो भी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, भूमि में स्वतंत्र नाइट्रोजन का स्थिरीकरण किस जीवाणु द्वारा किया जाता है? बताइए। पेड़ पौधे क्या करते हैं, डायरेक्ट जो होते हैं नाइट्रोजन का सेवन नहीं कर पाते हैं, इसलिए कुछ क्या करते हैं जीवाणु उनकी सहायता करते हैं नाइट्रोजन को प्राप्त करने में। नाइट्रोजन जो होती है ये जीवाणु क्या करते हैं उसे नाइट्रेट में चेंज करते हैं, जो कि नाम होता है एजोबैक्टर। एजोबैक्टर जो होता है वो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने का काम करता है, जो कि पेड़ पौधों की वृद्धि में काफ़ी आवश्यक होता है, इसलिए सही ऑप्शन होगा इसका पहला वाला ऑप्शन। देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, नाइट्रीकारी जीवाणु किसको किसमें चेंज करते हैं? ये देखिए आपके रेलवे जे में पूछा गया क्वेश्चन है और आप लोग कर सकते हैं, थोड़ा से कंफ्यूजिंग है।
सही ऑप्शन होगा इसका दूसरा वाला ऑप्शन। अमोनिया तथा अमोनियम यौगिकों को नाइट्रेट्स में चेंज कर देते हैं कौन? नाइट्रिकारी जीवाणु। अब मैं आपको थोड़ा से समझाने का प्रयास करता हूं। जैसे कि आप लोग धान या आलू की जब उपज बढ़ाने का प्रयास करते होंगे तो आप लोग अमोनियम सल्फेट का छिड़काव करते होंगे उर्वरक का। तो अमोनियम सल्फेट में 24 से 25 परसेंट जो होती है वो क्या होती है? अमोनिया होती है। और मैंने आपको बताया कि पेड़ पौधे जो होते हैं नाइट्रोजन का सीधा सेवन नहीं कर पाते हैं, वो नाइट्रेट्स में ही उसका सेवन कर पाते हैं। इसलिए नाइट्रिकारिक जो जीवाणु होते हैं वो अमोनिया को नाइट्रेट्स में चेंज कर देते हैं। और जब नाइट्रेट्स में चेंज कर देंगे तो पेड़ पौधे क्या होंगे, उनको ग्रहण कर लेंगे और पेड़ पौधे आसानी से मृदा की सहायता से नाइट्रेट को ग्रहण कर लेते हैं और वृद्धि करने लगते हैं। इसलिए सही ऑप्शन क्या होगा? दूसरा वाला ऑप्शन। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है, वर्मी कंपोस्टिंग किससे की जाती है? मतलब कि वर्मी कंपोस्टिंग जो खाद बनाई जाती है वो किससे बनाई जाती है? फंगस से, Bacteria से, कृमि से या फिर पशु से? बताइए। इसका सही ऑप्शन होगा कृमि से। कृमि मतलब होता है सूक्ष्म जीव, और खास करके हम लोग केचुआ से वर्मी कंपोस्ट बनाते हैं। वर्मी कंपोस्ट होता क्या है? वर्मी कंपोस्ट एक पोषक पदार्थों से भरपूर एक जैव उर्वरक है और एक केचुआ सूक्ष्म जीव और भी होते हैं, वनस्पति भोजन के कचरे आदि को विघटित करके बनाई जाती है। इसमें बदबू नहीं आती है और इसमें मक्खी और मच्छर भी उत्पन्न नहीं होते हैं, क्योंकि ये मक्खी और मच्छर के लार्वे को केचुआ सूक्ष्म जीव जो होते हैं खा जाते हैं और ये पर्यावरण को प्रदूषित भी नहीं करती हैं। इसलिए केचुआ को किसानों का मित्र भी कहा जाता है। तो केचुओं द्वारा कचरों को खा करके जो काष्ठ बनाई जाती है उसको कहते हैं वर्मी काष्ठ या फिर वर्मी कंपोस्टिंग कहते हैं। और मैंने आपको पिछला वाला वीडियो में बताया था कि केचुआ पालन को क्या कहते हैं, वर्मी कल्चर कहते हैं। केचुआ का पालन भी किया जाता है इसी खाद को बनाने के लिए। तो सही ऑप्शन होगा कृमि या फिर सूक्ष्म जीव। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, राइजोबियम किसका एक प्रकार है? ये भी आपका एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। राइजोबियम, राइजोबियम जो होता है खास करके दलहनी फसलों में पाया जाता है, ये जीवाणु है। ये भूमि उर्वरता को बढ़ाने के लिए प्रयोग किया जाता है और नाइट्रोजन को नाइट्रेट में चेंज करने का काम क्या होता है, किसका होता है, राइजोबियम का होता है। तो एक प्रकार का ये सहजीवी जीवाणु है या फिर Bacteria है जो कि नाइट्रेट, नाइट्रेट का उत्पादन करता है, नाइट्रोजन को नाइट्रेट में चेंज करता है। पौधे जो होते हैं मैंने बताया सीधे नाइट्रोजन ग्रहण नहीं कर पाते, वो नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स में चेंज करना ही पड़ता है, चाहे अमोनियम के माध्यम से करें चाहे नाइट्रोजन को नाइट्रेट के माध्यम से करें। तो ये सहजीवी जीवाणु हैं, ठीक है, राइजोबियम ये खास करके दलहनी फसलों की गांठों में पाए जाते हैं।
देखिए 25 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म जीवाणु जल पल्लावित मृदाओं में अच्छी वृद्धि करता है? जल पल्लावित मतलब जल से भरी हुई जो मृदा होती है उसमें वृद्धि करता है। अब देखिए हर फसल के लिए अलग अलग Bacteria होता है। जैसे मैंने आपको बताया दाल की फसल के लिए राइजोबियम आवश्यक है, उसी प्रकार से जो जल से भरी हुई जो फसलें होंगी, जैसे आपकी धान की फसल हो गई, उसमें एजोटोबैक्टर नामक Bacteria पाया जाता है। ये ऑक्सी शोषण करता है, मतलब इसे ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, इसलिए इस फसल में जब तक पानी रहता है तो एजोटोबैक्टर नामक Bacteria जो होता है अच्छी वृद्धि कर पाता है और टेम्परेचर भी इसे मिल जाता है 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड, तो उसमें क्या करता है, ये वृद्धि भी कर लेता है, संख्या अपनी ढेर सारी कर लेता है। मैंने आपको बताया कि नाइट्रोजन जो होता है पेड़ पौधे डायरेक्ट नहीं ले पाते हैं, या तो अमोनिया के माध्यम से लेंगे या तो कोई Bacteria का सहारा लीजिए आप, एस्टोबैक्टर नाम Bacteria या फिर राइजोबियम जो कि दलहनी फसलों में होता है। लेकिन आपसे जल पल्लित मृदाओं पूछा है, इसलिए सही ऑप्शन होगा वो दूसरा वाला ऑप्शन होगा। 26 नंबर क्वेश्चन है, सूक्ष्म जीव जो 5 डिग्री से कम टेम्परेचर पर वृद्धि करते हैं वे क्या कहलाते हैं? बताइए। जो 5 डिग्री से कम टेम्परेचर मतलब कि माइनस डिग्री सेंटीग्रेड पर भी वो वृद्धि कर सकते हैं, ऐसे सूक्ष्म जीव क्या कहलाते हैं? साइक्रोफिल्स कहलाते हैं। साइक्रोफिल्स जो होते हैं वो बर्फ के मैदान में ये सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। सूखी बर्फ जैसे होती है ना, सूखी बर्फ, उसमें ये वृद्धि कर सकते हैं। ठीक है, तो सही ऑप्शन क्या होगा? साइक्रोफिल्स। याद रहेगा। थर्मोफिल्स जो होते हैं वो इकतालीस से दो, इकतालीस से 122 टेम्परेचर तक वृद्धि करते हैं, और मीजोफिल्स जो होते हैं वो 20 से 45 डिग्री में वृद्धि करते हैं। और ये वाला साइक्रोफिल्स जो है ये निगेटिव टेम्परेचर जो हो जाएगा ना तो और वृद्धि करता है। देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, दूध का दही में जमना किस क्रिया से होता है? विषाणुओं की क्रिया, शैवाल, जीवाणु, फफूंद। ये आपका आरआरसी कोलकाता ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है। सही ऑप्शन है जीवाणु। और कौन सा जीवाणु? लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु होता है, वो दूध को दही में चेंज करने का काम करता है। 28 नंबर क्वेश्चन है, पनीर चीज बनाने में या फिर पनीर या चीज बनाने में किस किण्वन का प्रयोग किया जाता है? सही ऑप्शन होगा रेनिन। पनीर बनाने में हम लोग रेनिन नामक किण्वक का प्रयोग करते हैं। एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है कि सिरका बनाने में हम लोग किस किण्वक का प्रयोग करते हैं? सिरका आपकी गन्ने की रस से बनाई जाती है और गन्ने की रस में एस्टोबैक्टर एसिटी नामक जीवाणु जो होता है उसको अगर उसमें किण्वन कराया जाए तो वो सिरका में चेंज हो जाता है। क्या? गन्ने का रस। और रेनिन क्या करता है? दूध को पनीर में चेंज कर देता है रेनिन नामक। ठीक है, सही ऑप्शन होगा ए वाला ऑप्शन। देखिए 29 नंबर क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। 29 नंबर क्वेश्चन तक की सीरीज थी आपकी। विषाणु में निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता नहीं होती है? चारों प्रश्नों को ध्यान से पढ़िए और बताइए विषाणु में ऐसा क्या नहीं होता है।
सही ऑप्शन होगा कोशिका भित्ति की मौजूदगी। विषाणु में क्या होता है कि कोशिका झिल्ली या फिर कोशिका भित्ति नहीं होती है, तो सही ऑप्शन होगा इसका दूसरा वाला ऑप्शन। बाकी पहले ऑप्शन लिखा गया है परपोषी कोशिका के भीतर प्रजनन करता है, बिल्कुल सही है। जैसे ही उसे कोई माध्यम मिल जाएगा, खाने का पोषण मिल जाएगा, वैसे वो वृद्धि करना स्टार्ट कर देता है। स्वभाव से पूरी तरह से परजीवी होता है, मतलब दूसरे के ऊपर ही डिपेंड होता है। अगर आपके शरीर में अटैक करेगा और आपके शरीर से पोषक पदार्थों को खाएगा तभी ये जीवित रहेगा। डीएनए या आरएनए की मौजूदगी होगी, मैंने आपको बताया तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा, कोशिका भित्ति की मौजूदगी नहीं होती है। अगर बात करें जीवाणु की खोज किसने की थी, तो जीवाणु की खोज की थी लीवेन हाक ने। याद रखिएगा, जीवाणु की खोज लीवेन हाक ने की थी। और कमेंट बॉक्स में आप लोग इसको लिखने का प्रयास कीजिएगा, विषाणु की खोज किसने की थी। चलिए बता सकते हैं आप लोग, मैंने एक ही प्रश्न आपसे पूछने का प्रयास किया इस वीडियो में कि विषाणु की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी। ये हमारी उनतीस नंबर उनतीस नंबर तक प्रश्नों की श्रृंखला थी जो यहाँ से समाप्त होती है। ये सारे के सारे प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और सभी जो आपके एग्जाम में रेलवे, एसएससी और कुछ इसमें आपके पीसीएस के क्वेश्चन थे, तो सभी क्वेश्चन एनडीए के, सीडीएस के सारे क्वेश्चन थे जो भी आपके इंपॉर्टेंट और जो आपने सरल क्वेश्चन की बात करेंगे इसमें अच्छे ही क्वेश्चन रखे गए थे। और अगर आपने उनतीस क्वेश्चन में से कम से कम पंद्रह क्वेश्चन सही कर लिए तो ये समझिए आपकी Biology जो है वो स्ट्रांग है। पंद्रह क्वेश्चन ही परफेक्ट है आप लोग के लिए, क्योंकि अगर आप पहली बार इसे पढ़े होंगे तो आपको तैयार भी करना है। पीडीएफ मैं आपको इसके टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा, वहां से एक बार आप लोग इसे और देख लीजिएगा। सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, इसलिए सीरीज और भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर आप लोग चाहेंगे तो हम लोग चैप्टर वाइज चैप्टर, जैसे अभी हमने जीव विज्ञान कराया, भौतिक विज्ञान के, रसायन विज्ञान के चैप्टर वाइज चैप्टर कुछ महत्वपूर्ण जो बहुविकल्पी क्वेश्चन है जो ढेर सारे आपके एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे हैं, किसी एक एग्जाम की हम बात नहीं करेंगे, क्योंकि रेलवे के क्वेश्चन जो होते हैं एसएससी में पूछे जाते हैं, एसएससी के रेलवे में पूछे जाते हैं। तो इस प्रकार से आपको प्रश्नों को तैयार करना है कि आपके सारे जो एग्जाम हैं वो कवर हो जाए। इसलिए मैंने आपको ये सेट चुना था और देखते हैं आप लोगों को कैसा रिस्पॉन्स रहता है, आपको प्रश्न कैसे लगे। टफ तो क्वेश्चन थे ही, लेकिन आप लोगों को कितना स्कोर हुआ है इसे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, तभी मालूम चल पाएगा आप लोगों ने कितना स्कोर किया। पंद्रह भी करते हैं आप लोग स्कोर तो आपका अच्छा माना जाएगा, अगर पंद्रह से ज़्यादा करते हैं, बीस करते हैं तो आप बहुत अच्छा स्कोर माना जाएगा। प्रयास करते हैं आपको अच्छा लगेगा वीडियो, तो नेक्स्ट हम इसका और भी एक पार्ट बनाएंगे, जो भी आपके लगातार जीव विज्ञान के क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे ये जीवाणु और वायरस नामक चैप्टर्स था, तो कोई अगला चैप्टर उठाएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैंने एक प्रश्न आपसे पूछा है कि विषाणु खोज किसने की है, इसे बताने का प्रयास कीजिएगा। नेक्स्ट सीरीज में आपसे मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।